Hello, welcome back to my YouTube channel paper hacker. अब तक हमने क्वेश्चन नंबर 36 के बारे में पढ़ा था, अब हम जानेंगे क्वेश्चन नंबर 37। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका 37 जो कि आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आपका bsc 2nd semester है। ठीक है, bsc 2nd semester हम पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री। ठीक है, क्या पढ़ रहे हैं? केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो लॉन्ग आंसर टाइप हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं सभी क्वेश्चन, हम पढ़ रहे हैं अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जिसमें भी हमने 1 से लेकर 36 तक सभी को एक एक करके डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 37 की। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 क्या पूछ रहा है। कह रहा है अकार्बनिक बहुलक को समझाइए। क्या बताना है आपको? अकार्बनिक बहुलक। ठीक है, तो अकार्बनिक बहुलक किसे कहते हैं ये आपको बताना है। ठीक है, इससे पहले हमने पढ़ा था अकार्बनिक रबड़। क्या पढ़ा था? अकार्बनिक रबड़ के बारे में हमने पढ़ा था। ठीक है, अगर नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिए। अकार्बनिक रबड़ आपका जो है क्या होता है उसको हमने पढ़ा था। अब जानना है कि जो आपके अकार्बनिक रबड़, रबड़ अकार्बनिक बहुलक या आपके इनऑर्गेनिक पॉलीमर होते हैं वो क्या होते हैं। ठीक है, इनके बारे में कुछ आपको बताना है, या आपसे इसी क्वेश्चन को कुछ इस तरह से पूछ लेगा कि अकार्बनिक बहुलक पर क्या करना है, विस्तृत टिप्पणी लिखनी है। क्या करना है? विस्तृत अगर आ जाए तो समझ लो कि हमें थोड़ा सा ज्यादा एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो क्या करना है, हमें इस पर विस्तृत जो है टिप्पणी लिखनी है। किस पर? अकार्बनिक बहुलक पर। या कह रहा है अकार्बनिक बहुलक से आप क्या समझते हैं, या इस तरह से भी पूछ सकता है कि जो आपके inorganic पॉलीमर होते हैं उनसे आप क्या समझते हैं, उनके बारे में लिखिए। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन तीन तरह से आपका पूछा जा सकता है। तो चलिए हम बात करते हैं आंसर की। ठीक है, अकार्बनिक बहुलक, अकार्बनिक बहुलकों की, अकार्बनिक बहुलक जो है वो कार्बनिक बहुलकों की तरह अका, अकार्बनिक बहुलक भी विशाल अणु होते हैं। निकाल नहीं होगा यहाँ पर, क्या होगा? विशाल अणु होंगे। ठीक है, कैसे होंगे? ये भी आपके बड़े अणु होते हैं। ठीक है, उच्च अणुभार वाले होते हैं। ठीक, क्या है भाई? कार्बनिक बहुलकों की तरह अकार्बनिक बहुलक भी आपके विशाल अणु होते हैं। कैसे अणु होंगे आपके? विशाल या बड़े, ठीक है, उच्च अणुभार वाले। इनकी मूल संरचना में कार्बन परमाणु के स्थान पर सिलिकॉन परमाणु होते हैं, ये ध्यान रखना है। ठीक है, अकार्बनिक जो बहुलक होंगे उनकी मूल संरचना में या उनके स्ट्रक्चर में क्या होगा? कार्बन, कार्बन परमाणु की जगह पे आपका क्या होगा भाई? सिलिकॉन होगा। ठीक है, जब हम कार्बन पढ़ते हैं या कार्बनिक बहुलक पढ़ते हैं तो उसमें क्या होता है भाई? कार्बन से अन्य एटम्स जुड़े रहते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, अकार्बनिक बहुलक की बात करेंगे तो यहाँ पर कार्बन की जगह पर क्या होगा आपका? सिलिकॉन होगा, और उसी सिलिकॉन से आपके जो है अदर एटम्स अटैच होंगे। ठीक है, कह रहा है इसकी संरचना में सहसंयोजक बंध होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपके बॉन्ड होंगे वो कैसे होंगे, सहसंयोजक बॉन्ड होंगे, ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड होंगे। ये उदासीन कार्ब सिलिकॉन बहुलकों का समूह होते हैं। किनका भाई, इस पे जो कार्ब सिलिकॉन होगा वो कैसा होगा, उदासीन होगा, ठीक है। इनमें आगे कह रहा है इनमें सिलिकॉन तथा ऑक्सीजन परमाणु एकांतर रूप में वलय श्रृंखला या आपका जाल के रूप में जुड़े होते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका अकार्बनिक बहुलक होते हैं इनमें जो आपके सिलिकॉन और ऑक्सीजन परमाणु होते हैं वो एकांतर रूप में, ठीक है। यानी कि मान लो पहले सिलि ऑक्सीजन आ गया, फिर सिलिकॉन, फिर आपका ऑक्सीजन, फिर सिलिकॉन, तो ये इस तरह से अल्टरनेट क्रम में जो है लगे रहते हैं। और इनका क्रम क्या होगा, ये रिंग भी हो सकते हैं, ये श्रृंखला भी हो सकते हैं, और ये एक प्रकार का जाल भी, नेटवर्क भी बना सकते हैं, ठीक है। तो इस रूप में ये जुड़े होते हैं या हो सकते हैं, ठीक है। वर्गीकरण की अगर हम बात करें तो कह रहा है इनका वर्गीकरण जो है निम्न प्रकार है। किसका, अकार्बनिक बहुलकों का वर्गीकरण निम्न प्रकार है। तो सबसे पहले नंबर एक की बात करेंगे तो कह रहा है समजात परमाणु बहुलक। कैसे हैं भाई, समजात यानी कि एक समान परमाणु बहुलक कैसे होंगे। समजात परमाणु बहुलक के बारे में बात करें या होमो एटॉमिक पॉलीमर की बात करें तो कह रहा है इनकी संरचना में, किनकी संरचना में, समजात परमाणु बहुलक की संरचना में क्या होगा, केवल एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं। इन्हें निम्न संरचना सूत्र द्वारा प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो समजात परमाणु बहुलक होगा उसमें जो आपके परमाणु होंगे वो कैसे होंगे, केवल एक ही प्रकार के होंगे, ठीक है। याद रखना है, नंबर वन में लिखना है समजात परमाणु बहुलक, और इसमें आपके जो परमाणु होंगे वो कैसे होंगे, केवल एक ही प्रकार के होंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं, इसमें आपका ये जो ई बना हुआ है ये क्या है आपका, ठीक है, तो इसमें क्या है आपका ई और आर, ठीक है। क्या है आपका ई और आर। जहां अगर हम बात करें ई की तो ई क्या है आपका, कार्बन हो सकता है आपका, सिलिकॉन हो सकता है आपका, जर्मेनियम हो सकता है आपका, और टिन हो सकता है, ठीक है। तो ई क्या हो सकता है आपका, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन। जब ये कार्बन होगा तो ये कैसा हो जाएगा आपका, कार्बनिक बहुलक हो जाएगा। लेकिन हम क्या पढ़ना है, अकार्बनिक बहुलक। तो उसमें लिखा है कि जो आपके अकार्बनिक बहुलक होते हैं उनमें कार्बन के स्थान पर आपका सिलिकॉन हो सकता है, जर्मेनियम हो सकता है, टिन हो सकता है, ठीक है। मोस्टली हमने क्या पढ़ना है, सिलिकॉन पढ़ना है, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर ई की जगह पे आपका क्या हो सकता है, मान लो हमने क्या लिख लिया भाई, सिलिकॉन, ठीक है। ये कैसा है, एक परमाणु की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, समजात परमाणु की। दूसरा इससे जो लगा हुआ है वो क्या है, आर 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 आर, ठीक है। आर क्या है आपका, सी एच थ्री ग्रुप हो सकता है, ठीक है, सी एच थ्री, ठीक है। मेथिल आपका हो सकता है, और आपका एथिल हो सकता है, ठीक है। तो ये जो आर होता है इसको हम, इसे हम मेथिल और एथिल इसी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। दूसरा भी आपका यहाँ पर लगा हुआ है आर आर आर, ठीक। तो ये क्या है भाई, इससे जो आपके एटम अटैच हैं वो कैसे हैं, एक परमाणु है, ठीक है। क्या है, केवल एक ही परमाणु होते हैं इस प्रकार की संरचना में, ठीक है। तो जहाँ आपका ई क्या हो जाएगा, कार्बन हो सकता है, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन, ठीक है। तो ई की जगह पे इनमें से आपका कोई भी एक हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट दूसरे की अगर हम बात करें तो सेकंड क्या है, विषम परमाणुक बहुलक। क्या है आपका, हेट्रोएटॉमिक पॉलीमर की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, एक से अधिक प्रकार के परमाणु आपके होंगे, ठीक है। कह रहा है इनकी संरचना में विभिन्न प्रकार के परमाणु होते हैं, इन्हें निम्न प्रकार से दिखाते हैं। ऊपर क्या था, केवल एक ही प्रकार के परमाणु थे, अब क्या होंगे आपके विभिन्न प्रकार के परमाणु, ठीक है। दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। कब, जब हम बात करेंगे विषम परमाणु बहुलक की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें आपका ई, जैसे हमने अभी ऊपर रहा था, ऊपर ई क्या था आपका, ई हमने लिखा था कार्बन हो सकता है आपका, क्या हो सकता है अभी, कार्बन हो सकता है, सिलिकॉन हो सकता है, और आपका जर्मेनियम हो सकता है, और आपका टिन हो सकता है, ठीक है। तो हम पढ़ के आ रहे हैं, हमने ऊपर जाना था कि कार्बन की जगह पे सिलिकॉन होता है, तो ई की जगह पे हमने क्या मान लिया, मान लो हमारा सिलिकॉन है, ठीक है। क्या है आपका, सिलिकॉन है, ठीक है, प्रत्येक ई की जगह पे, ठीक। बाकी आपका जो आर है वो क्या है आपका, अन्य परमाणु है, ठीक है। क्या है आपका, दूसरा परमाणु है, ठीक है। अब देखो इसके बीच में आपका एन बना हुआ है, ठीक है। क्या है आपका, एन बना हुआ है, ठीक है। तो एन लिखा है ऋणात्मक तत्व, जैसे सिलिकॉन के are to S I O में ऑक्सीजन, क्या है आपका, यहाँ पर इनका बीच में आपका क्या हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, ठीक है। जैसे मान लो ये जो आपका एन बना हुआ है, यहाँ पर अगर हम लिखें ई ओ, फिर लिख दें ई, इधर आपका आर बना दें, इधर आपका आर बना दें, और इधर आपका फिर से आर और फिर से आर, ठीक है, फिर ओ फिर ई, ठीक है। तो ये क्या हो सकता है आपका, are to S I O में आपका ऑक्सीजन हो सकता है, ठीक है। क्या होता है आपका, ऑक्सीजन जो है होगा। थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें तो कह रहा है संकुल विषम, नंबर तीन, संकुल विषम परमाणुक बहुलक। क्या है आपका, संकुल विषम परमाणु। अब ये क्या होगा आपका, एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होगा। क्या होगा आपका, कॉम्प्लेक्स हेट्रो हेट्रोएटॉमिक पॉलीमर, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इन्हें निम्न प्रकार से हम लिख सकते हैं, ठीक है। किस तरह से लिख सकते हैं, जैसे ई क्या लिखा है आपका, ई लिखा है single bond R single bond E single bond R single bond E single bond R. ये एक आपका संरचनात्मक सूत्र है केवल, क्या है, संरचनात्मक सूत्र है, ठीक है। यानी कि इस वे में हम उसको लिखेंगे, ठीक है, किसको, पॉलीमर्स को। कह रहा है जहां आर, क्या आर आपका क्या है, द्विक्रियात्मक कार्बन समूह, जैसे जैसे आपका सिल मेथालिन्स, ठीक है, जहां आर क्या है आपका द्विक्रियात्मक, कैसा है, द्विक्रियात्मक कार्बन समूह है, जैसे आपका सिल मेथालिन्स, क्या है आपका सिल मेथालिन्स, ठीक। तो आर क्या है आपका सिल मेथालिन्स की बात करेंगे जो कि आपका द्विक्रियात्मक समूह है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है आपका, ये जो आपका C H three C H three C H three और आपका सी एच टू लगा हुआ है, ठीक है। तो आर क्या है आपका जो बीच में लगा हुआ है, तो ये किससे जुड़ा हुआ है आपका, इधर भी सिलिकॉन से लगा हुआ है, इधर भी सिलिकॉन से लगा हुआ है, ठीक है, दोनों साइड में आपका सिलिकॉन से लगा हुआ है, कौन सा, आर ग्रुप, ठीक है। तो ये क्या है, द्विक्रियात्मक समूह, यानी कि दो तरह से कार्य क्रिया कर रहा है, इधर से भी जुड़ा हुआ है, इधर से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सिलमेथालिन, क्या नाम हो जाएगा इसका, सिल मेथा मेथिलीन्स, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सिल मेथिलीन्स, क्या आपका जो बीच में आपका आर लगा हुआ है, ठीक है, ये वाला। तो इस तरह से हो जाएगा आपका ये थर्ड संकुल विषम परमाणु बहुलक। फोर्थ अगर हम बात करें तो लिखा है संघनित, कैसा, संघनित बहुलक, ठीक है। ये आपका कंडेंस्ड पॉलीमर होगा, कैसा होगा, कंडेंस्ड पॉलीमर होगा। इसमें क्या है, कह रहा है इसके निर्माण में मोनोमर, क्या है मोनोमर, जो हम पढ़ते थे एकलक, क्या पढ़ते थे भाई, एकलक, ठीक है, मोनोमर एकलक इकाइयां परस्पर संघनित होकर, अब क्या होंगी, जो छोटी छोटी इकाइयां होंगी, मोनोमर्स होंगे, वो आपस में मिलेंगे, संघनित होंगे, तो क्या होगा आपका एच टू ओ बा एन एच थ्री जैसे छोटे अणु निकालती हैं। जब छोटी छोटी इकाइयां मिलेंगी आपकी ए ए ए, जब ये मिलेंगी तो माइनस आपका क्या निकल जाएगा भाई, एच टू ओ निकल जाएगा और एन एच थ्री, ये आपके छोटे छोटे अणु बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। ये बहुलक ऐसे मोनोमर ऐसे मोनोमर अणुओं के संयोग से बनते हैं जिनमें एक से अधिक क्रियात्मक समूह होते हैं, ठीक है। तो याद रखना ये जो आपके पॉलीमर होंगे या आपके जो बहुलक होंगे, कौन से, संघनित बहुलक, ठीक है। तो ये इस प्रकार के आपके मोनोमर से मिलके बने होते हैं जिनमें क्या होता है, एक से अधिक क्रियात्मक समूह होते हैं, ठीक है। क्या होगा आपका, एक से अधिक फंक्शनल ग्रुप जो है आपके होंगे, जैसे सिलिकॉन्स हो गया आपका, वोराजीन्स हो गया आपका, बोरान नाइट्राइल हो गया आपका, संघनित फास्फेट हो गया आपका, बहुधनायन तथा बहु ऋणायन, ये कुछ आपके मोनोमर हैं जिनसे मिलकर आपका क्या होगा, बहु एक बहुलक का निर्माण होगा, ठीक है। तो ये क्या है आपके ऐसे मोनोमर हैं जिनमें एक से अधिक क्रियात्मक समूह आपके प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट, अकार्बनिक योगशील बहुलक। क्या है आपके अकार्बनिक योगशील बहुलक की अगर हम यहाँ पर बात करें, ठीक है, फिफ्थ पॉइंट है अकार्बनिक योगशील बहुलक, ठीक है, अकार्बनिक योगशील बहुलक या इनऑर्गेनिक एडिशन पॉलीमर। कह रहा है इसका मुख्य उदाहरण क्या है, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है, क्या है, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है, जो कि हमने अकार्बनिक रबड़ में पढ़ा था, ठीक है, क्या पढ़ा था, अकार्बनिक रबड़ में हमने यही पढ़ा था, क्या पढ़ा था, N P C L two, ठीक है, का होल एन, ठीक है, इसी को कहते हैं आपका फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है, क्या है, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, जिसमें क्या होगा आपका फास्फोरस जो है आपका डबल बॉन्ड एन, ठीक है, और आपका C L C L C L, ठीक है, C L two sorry C L three, ठीक है, तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है, एन पी और सी एल आपका थ्री। अब ये जो है आपके आपस में बहुत सारे हो सकते हैं। इकाई की चक्रीय संरचना होती है, ठीक है, किसी की, किसकी, ये जो आपका बना हुआ है फास्फोरस क्लोरीन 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 और क्या है डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, ऐसी इकाइयों की चक्रीय संरचना होती है, ठीक है। इसी तरह की इकाइयां आपकी आपस में मिलकर एक क्या करेंगे, साइक्लिक संरचना बनाएंगे, ठीक है। तो वही क्या होता है आपका, क्या होता है, अकार्बनिक योगशील बहुलक होता है, ठीक है। इसको निम्न प्रकार से दर्शाते हैं या निम्न तरह से इसको हम लिख सकते हैं। जैसे ये रहा आपका, क्या रहा, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, पी से लगे हुए दो क्लोरीन है, ठीक है, बाकी आपका नाइट्रोजन उसी पी से जुड़ा हुआ है, फिर उस नाइट्रोजन से क्या लगा हुआ है आपका फास्फोरस लगा हुआ है, फिर उस फास्फोरस से क्या लगा हुआ है आपके क्लोरीन लगे हुए हैं, ठीक है। तो यह ध्यान रखना है, क्या करना है, ये आपको ध्यान रखना है कि जो आपका नाइट्रोजन है, क्या है, प्रत्येक नाइट्रोजन आपका फास्फोरस से लगा हुआ है और प्रत्येक क्लोरीन आपका फास्फोरस से लगा हुआ है, ठीक है। नाइट्रोजन आपका किससे लगा हुआ है, फास्फोरस से, और उसी फास्फोरस से आपके क्या लगे हुए हैं, क्लोरीन लगे हुए हैं, ठीक है। क्या लगा हुआ है, क्लोरीन। कोई भी क्लोरीन आपका नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी फास्फोरस की वैलेंसी देख लो कितनी हो जाएगी, टू थ्री और टू फाइव, ठीक है, पांच वैलेंसी इसकी जो है होती है। तो यहाँ पर ये आपका सिंगल बॉन्ड हो सकता है, यहाँ पर आपका ये सिंगल बॉन्ड जो है हो सकता है, और सॉरी यहाँ पर ठीक है, ठीक है, कोई बात, यहाँ पर आपका जो है सिंगल बॉन्ड हो सकता है, ठीक है। दो और एक तीन, ये डबल बॉन्ड रहेगा आपका, ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पर क्या होगा आपका सिंगल बॉन्ड जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका नाइट्रोजन का और फास्फोरस का देखना है, सभी की बैलेंसी सही हो रही है, कंप्लीट हो रही है, तो ठीक है। अच्छा, इस तरह से यहाँ पर भी और नई चेन बन जाएगी, ठीक है। इसके आगे आपका एक नई चेन और बन जाएगी, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, ठीक है। क्या हो गया, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड। ये संरचना आपको याद रखना है, ठीक है। प्रत्येक फास्फोरस से नाइट्रोजन और प्रत्येक क्लोरीन आपका फास्फोरस से लगा रहेगा, ठीक है। कोई भी क्लोरीन आपका नाइट्रोजन से अटैच नहीं है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है, लिखते समय। सिक्स पॉइंट कह रहा उप सहसंयोजकता बहुलक। क्या है आपके उप सहसंयोजकता बहुलक, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं कोऑर्डिनेशन पॉलीमर। आप कह रहा है इसके सरलतम उप सहसंयोजक बहुलक बेरिलियम तथा पैलेडियम के क्लोराइड हैं। जो आपके उप सहसंयोजकता बहुलक होते हैं वो क्या होते हैं आपके, किसके बहुलक होते हैं आपके, बेरिलियम तथा पैलेडियम के क्लोराइड हैं, ठीक है। बेरिलियम और पैलेडियम के जो क्लोराइड होते हैं वही आपके उपसहसंयोजकता बहुलक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात करेंगे बेरिलियम क्लोरो बेरिलियम बेरिलियम क्लोराइड के बहुलक की, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, बेरिलियम क्लोराइड, ठीक है। क्या है, बीई और उसी बी एल से बी से क्या लगा हुआ है आपका सी एल, ठीक है। तो ये संरचना आपको इस तरह से याद रखनी है, ठीक है। ये कुछ आपकी जो है बीई और सी एल टू की संरचना जो है आपको याद रखनी है, ठीक है, ठीक इस तरह से। अब यहाँ पर जो आपका इस तरह का चिन्ह लगा हुआ है, ये जो तीर लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि इधर से जो भी आपका यहाँ पर लगा होगा वो क्या कर रहा है, एक लोन पेयर आपका पूरा दे रहा है, ठीक है, किसको, बेरिलियम को, ठीक है। बाकी ये जो आपका बॉन्ड है ये आपके एक एक साझे के इलेक्ट्रॉन से बना हुआ है, ठीक है, एक एक साझे के इलेक्ट्रॉन से बना हुआ है ये वाला बॉन्ड, और जो तीर वाला बॉन्ड है वो इस परमाणु द्वारा दान किए गए दोनों इलेक्ट्रॉनों से बन रहा है। इसमें आपका बेरिलियम का कोई भी परमाणु इलेक्ट्रॉन भाग नहीं ले रहा, ठीक है, बेरिलियम का कोई इलेक्ट्रॉन इसमें जो भाग नहीं ले रहा, ठीक है। तो यहाँ पर Cl है, तो Cl क्या कर रहा है, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन को देकर ये बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। एक जगह Cl अपने दोनों इलेक्ट्रॉन दे रहा है और इसमें अपना एक इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहा है, ठीक है। क्या कर रहा है, एक जगह आपका यहाँ पर जो आपका क्लोरीन है, बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। कितने, one two three four five six seven, सात हो गए। तो इसमें जो एक लोन पेयर होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन मान लो इस वाले बॉन्ड को अकेले बना रहे हैं, ठीक है, और बाकी ये जो बॉन्ड है इसमें एक क्लोरीन का ये बचा हुआ इलेक्ट्रॉन है, एक बेरिलियम का इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि जो तीर वाला इलेक्ट जो तीर से बना हुआ आपका बॉन्ड होता है उसमें कई कोई एक ही आपका एटम जो है इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, ठीक है। एक ही इलेक्ट्रॉन के दो, एक ही परमाणु के एक ही एटम के दोनों इलेक्ट्रॉन से जो है इस तरह का बॉन्ड बनता है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर जो है बी का आपका कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, बेरिलियम क्लोराइड का बहुलक हो गया। अब बात करते हैं क्लोरियम क्लोरीन का पैलेडियम, ठीक है, पैलेडियम क्लोराइड का बहुलक। तो इसमें क्या होगा आपका क्लोरीन होगा और पैलेडियम होगा, ठीक है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर आपका पीडी, पीडी से लगा हुआ आपका क्लोरीन। अब फिर यहाँ पर भी क्या कर रहा है आपका जो सीएल है वो अपने दो इलेक्ट्रॉनों के साथ में एक बॉन्ड बना रहा है, ठीक है, कैसा बॉन्ड बना रहा है, सहसंयोजक बॉन्ड का जो है फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर इस तरह से, इसी तरह से जो है आपकी संरचना रहेगी, ठीक है। तो इसमें भी सीएल क्या कर रहा है, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन को बॉन्ड बनाने में सहयोग कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपकी जो है पैलेडियम क्लोराइड की संरचना हो जाएगी, ठीक है। यानी कि पीडी और पीडी से क्या लगा होगा आपका एक सीएल, और एक सीएल ऐसा होगा जो दोनों इलेक्ट्रॉनों से, अपने ही दोनों इलेक्ट्रॉनों से बॉन्ड बना रहा होगा, ठीक है, दोनों तरफ से। मान लो अगर इधर से आपने इस तरह का तीर लगाया तो यहाँ से लगा देना, ठीक है, सीएल और इधर सीएल, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका पैलेडियम क्लोराइड का बहुलक। बनाने की विधियां, सिलिकॉन के निर्माण में तीन भाग होते हैं, ठीक है। क्या होता है, सिलिकॉन के निर्माण में तीन भाग या तीन स्टेप्स जो है होती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे माध्यमिक यौगिकों का निर्माण, यानी कि जो आपके इंटरमीडिएट्स बनते हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है। माध्यमिक यौगिकों यौगिकों का निर्माण कैसे होता है। सिलिकॉन के निर्माण में मुख्य माध्यमिक हैलाइड होते हैं। क्या होते हैं, हैलाइड होते हैं। जो इंटरमीडिएट्स होते हैं वो क्या होते हैं आपके हैलाइड होते हैं। और कह रहा है हैलाइडों को निम्नलिखित विधियों से बनाया जाता है, ठीक है। हैलाइड आपके निम्न प्रकार से तैयार किए जा सकते हैं, जैसे मेथिल सिलिकॉन, क्या है आपका मेथिल सिलिकॉन कॉमा सिलिकॉन तथा मेथिल क्लोराइड को उच्च ताप लगभग कितना होगा आपका 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर कॉपर उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्रिया करके प्राप्त मेथिल क्लोरोसाइलेन, क्या होता है, मेथिल क्लोरोसाइलेन से बनाते हैं। किससे बनाएंगे भैया, मेथिल क्लोरोसाइलेन से बनाएंगे, ठीक है, मेथिल क्लोरोसाइलेन से बनेगा। कह रहा है इस क्रिया में मेथिल क्लोरोसाइलेंस का मिश्रण प्राप्त होता है। किसका मिश्रण प्राप्त होगा, मेथिल क्लोरोसाइलेंस का यहाँ पर आपको मिश्रण जो है प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो क्या है आपका मेथिल क्लोराइड, क्या है आपका मेथिल क्लोराइड, ठीक है, क्या है आपका मेथिल क्लोराइड है, प्लस आपका क्या है सिलिकॉन, ठीक है, क्या है सिलिकॉन तथा मेथिल क्लोराइड को उच्च ताप कितने पर 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर कॉपर की उपस्थिति में क्या करते हैं, क्रिया करके मेथिल क्लोरोसाइलेन बनाते हैं, ठीक है। क्या बनेगा, मेथिल क्लोरोसाइलेन। तो ये क्या हो गया आपका सिलिकॉन हो गया, ठीक है, methyl chloride plus silicon. Temperature हमने कितना ले लिया 300 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और उत्प्रेरक क्या है आपका कॉपर। अब क्या बनेगा, मेथिल साइलेंस, मेथिल क्लोरोसाइलेन का आपका क्या बन जाएगा भाई, मिश्रण बन जाएगा, ठीक है, मेथिल क्लोरोसाइलेन का मिश्रण जो है बन जाएगा। लेकिन पहले क्या बनेगा भाई, मेथिल क्लोरोसाइलेन बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा, मेथिल क्लोरोसाइलेन बनेगा, उसके बाद साथ ही क्या बनेगा, मिश्रण बन जाएगा। तो ये जो आपका C H three S I C L है, ये क्या है आपका मेथिल क्लोरोसाइलिन, क्या है मेथिल क्लोरोसाइलिन, ठीक है। तो ये बन गया आपका मेथिल क्लोरोसाइलिन। बाकी आपका क्या रहेगा C H two S I C L two C H three का होल थ्राइज और एस आई सी एल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे जैसे आपका एक सी एच थ्री बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे आपका सी एल कम होता जा रहा है। क्या हो रहा है, सी एच थ्री बढ़ रहा है और सी एल थ्री कम हो रहा है, ठीक है, याद रहेगा। यहाँ पर लिखा है C H three S I C L two C L three और यहाँ लिखा है सी एच थ्री का whole twice S I C L two, यहाँ लिखा है सी एच थ्री का whole thrice S I C L. जैसे जैसे आपका एक मेथिल ग्रुप बढ़ रहा है वैसे वैसे आपका एक क्लोरीन कम होता जा रहा है, ठीक है। चलिए कह रहा उपर्युक्त मिश्रण को सो सो सॉरी उपर्युक्त मिश्रण को प्रभावी आसवन, ठीक है, क्या करना है, प्रभावी आसवन से पृथक कर लेते हैं, ठीक है। यानी कि आपका जो मिश्रण बना हुआ है इससे हम क्लोरीन और आपके सिलिकॉन को अलग अलग कर लेते हैं। तो क्रिया में HCl का प्रयोग करने से मुख्य उत्पाद आपका क्या बनता है, C H three S I C L three प्राप्त होता है। क्या बनता है, C H three S I C L three जो है आपका प्राप्त होता है इस अपक्रिया में, ठीक है। चलिए अब देखो क्या बनेगा, C H three S I C L three आपका बन जाएगा, ठीक है, एच सी एल की उपस्थिति में। तो ये हमने ले लिया C H three C L plus two H C L और आपका क्या है एस आई, ठीक है। तो यहाँ पर हमने तीनों ले लिए, एक आपका क्या है मेथिल क्लोराइड और आपका एसिड है एच सी एल और तीसरा क्या है आपका सिलिकॉन, ठीक है। कॉपर की उपस्थिति में 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर जब इसको गर्म किया जाता है तो क्या बनता है C H three S I C L three. क्या बनेगा भाई, सी एच थ्री और S I C L three. क्या बनेगा, C H three S I C L three और बाकी जो आपका एच सी एल से क्या हो जाएगा आपका एच टू, यानी कि हाइड्रोजन गैस जो है रिमूव हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस आपकी रिमूव यहाँ से हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नंबर दो, कह रहा है माध्यमिक यौगिकों का जल अपघटन करने पर क्या करना है। नंबर दो लिखना है कि माध्यमिक यौगिकों का क्या करेंगे, जल अपघटन बनेंगे करेंगे, ठीक है। जो आपको माध्यमिक यौगिक मिला है अब इसी का जल अपघटन करा दो तो क्या हो जाएगा, कह रहा है इसको निम्न समीकरण से दर्शाया जा सकता है। तो निम्न समीकरण आपकी कुछ इस तरह से है जिसमें लिखा है क्लोरोसाइलेंस। क्या है आपका ये जो बना हुआ है ये आपका क्या है, क्लोरोसाइलेंस का जल अपघटन करा दो प्लस आपका क्या है जल, ठीक है। क्लोरोसाइलेंस प्लस आपका जल बनेगा क्या, साइ साइलोलेंस, ठीक है, साइलोनोल्स। क्या बनेगा आपका, साइलो साइलेनोल्स बनेगा, ठीक है, साइलेनोल्स बन जाएगा प्लस आपका एच सी एल बन जाएगा, ठीक है। इतनी चीजें आपकी यहाँ पर बन जाएंगी, ठीक, साइलेनोल्स और आपका एच सी एल, ठीक है। अभी देखेंगे साइलेनोल्स को। कुछ एल्किल क्लोरोसाइले साइले साइलेंस का जल अपघटन निम्न प्रकार होता है। हाइड्रोक्सी व्युत्पन्नों का साइलेनोल्स कहते हैं, हाइड्रोक्सी व्युत्पन्नों को ही क्या कहते हैं हम, साइलेनोल्स कहते हैं, ठीक है। तो जल अपघटन यहाँ पर कुछ इस तरह से दे रखा है और इसी में आपके साइलेनोल्स का भी फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है।
ठीक, तो ये सभी आपके साइलेनोल्स हैं, ठीक है। अगर मैं लिखूं यहाँ सी एच थ्री और एस आई और ओ एच, तो ये आपका क्या है, साइलेनोल्स है। क्या है आपका, साइलेनोल्स है, ठीक है। क्या है आपका, साइलेनोल्स है, ठीक है। तो इसमें क्या होता जाएगा, एच सी एल जो है आपका रिमूव होता जाएगा। किस तरह से, तो यहाँ पर क्या है आपका R S I C H three, ठीक है। क्या है, आर एस आई, आर क्या है, C H three S I C L three, ठीक है। तो इसमें हमने क्या कर दिया भाई, जल अपघटन करा दिया, एच टू ओ को लिख दिया है H O H, H two O को क्या लिख दिया है, एच ओ एच के कितने मॉलिक्यूल ले लिए हैं, तीन मॉलिक्यूल ले लिए हैं, ठीक है। चलिए, यानी कि थ्री एच टू ओ जो है आपका लिखा हुआ है एच ओ एच। अब क्या होगा इसका, जब जल अपघटन कराएंगे तो यहाँ पर आपका ओ एच जाके लग जाएगा। क्या लग जाएगा, ओ एच लग जाएगा, और यहाँ से आपका क्या हट जाएगा, यहाँ से आपका सी एल जो है हट जाएगा, ठीक है। एक सी एल आपका यहाँ से हट जाएगा, जैसे लिखा है आर एस आई और सी एल थ्री प्लस आपका क्या है एच टू ओ, ठीक है। क्या लिखा है, एच टू ओ। तो यहाँ से एक आपका ओ एच आएगा और एक सी एल आपका बाहर चला जाएगा, जो कि क्या बना लेगा, एच सी एल बना लेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, R S I O H का होल थ्राइज और थ्री एच सी एल। तो यहाँ पर क्या हुआ, तीन आपके एच सी एल निकल गए और तीनों ओ एच जो हमने तीन मॉलिक्यूल लिए थे जल के, तो ये क्या बनाएगा, थ्री ओ एच माइनस और प्लस थ्री आपके एच प्लस बना देगा। तो ये क्या करेगा, थ्री ओ एच माइनस होंगे, ये तीन जो है तीनों क्लोरीन को यहाँ से रिमूव कर देंगे और आप उसकी जगह पे अपने आप बैठ जाएंगे, ठीक है। तो क्या बन जाएगा आपका R S I O H का होल थ्राइज, ठीक है, जो कि आपका क्या है, एक साइलेनोल्स है। दूसरा R two S I C L two, अब क्या हो गया आर टू, अब इसमें आर का मान कितना हो गया दो, यानी कि दो मेथिल ग्रुप लग गए, और S I C L two, two H O, two H O H, यानी कि दो मॉलिक्यूल अब जल के ले लो। तो क्या होगा भाई, यहाँ पर आर टू एस आई और ओ एच कितने लग जाएंगे, दो, यानी कि दो सी एल हैं तो दोनों सी एल आपके हट जाएंगे और उसकी जगह पे दो ओ एच आपके आ जाएंगे, ठीक है, बाकी दो एच सी एल आपके बाहर। थर्ड आपका क्या है, यहाँ पर भी आपका एक और मेथिल ग्रुप बढ़ गया, ठीक है, जिसमें आपका एक ही एच, क्योंकि एक क्लोरीन है तो इसी को रिमूव करना है, ठीक है। तो रिमूव किससे होगा आपका, जल से, जल अपघटन कराने पर आपका क्या होगा, ये सी एल बाहर चला जाएगा और ओ एच का ओ एच माइनस आपका आके यहाँ पर लग जाएगा। तो R three S I O H और प्लस आपका जो है एच सी एल बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपके साइलेनोल्स आपको प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है, साइलेनोल्स आपको प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। थर्ड कह रहा है एल्किल या एरिल हाइड्रोक्सी व्युत्पन्नों का बहुलीकरण। अब हम किसकी बात करेंगे, जो आपके एरिल या कौन से हैं? एरिल या एरिल हाइड्रोक्सी व्युत्पन्नों का बहुलीकरण, जो हमें मिले हैं ये हाइड्रोक्सी, ठीक है, इन्हीं का क्या करेंगे? बहुलीकरण करेंगे, यानी कि पॉलीमराइजेशन अब हमें इन्हीं का करना है, ठीक है। तो नंबर एक, साइलेनोल्स के बहुलीकरण में जल निकलकर विभिन्न प्रकार के सिलिकॉन्स प्राप्त होते हैं। अब ये जो आपके सभी साइलेनोल्स हैं इनसे क्या होगा, जल के मॉलिक्यूल्स बाहर हो जाएंगे और आपको क्या मिलेगा, विभिन्न तरह के आपके सिलिकॉन प्राप्त हो जाएंगे। बहुलीकरण क्रिया निम्नलिखित उदाहरण से हो जाएगी। क्या हो जाएगी? निम्नलिखित उदाहरण से हम इसको समझा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा, क्या है ये आपका साइलेनोल्स है। क्या आपका साइलेनोल्स है, क्या है आपका साइलेनोल्स है, ठीक है। तो ये आपका आर और सिलिकॉन से आपके तीन जो है सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं, दूसरा सिलिकॉन है जिससे आपके इधर भी तीन सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। मान लो ये आपका एक साइलेनोल्स है, दूसरा साइलेनोल्स आपका ये है, ये दोनों आपस में क्या करेंगे, दोनों आपस में क्रिया करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, दोनों आपस में क्रिया करेंगे और क्रिया करने से इनका जो ओ एच ओ एच ग्रुप होगा यहाँ से आपका जल का मॉलिक्यूल जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो माइनस एच टू ओ बाहर चला जाएगा, तो ये सिलिकॉन इस सिलिकॉन के ऑक्सीजन के साथ में बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। तो पहले, पहले जो आपका साइलेंस था, साइलेनोल्स था, वो दूसरे साइलेन, साइलेनोल्स के ऑक्सीजन के साथ में बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या बन जाएगा आपका, ये एक पॉलीमर जो है आपका बन जाएगा और जल आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये नंबर वन वाला, ये आपका नंबर टू वाला है, ठीक है। दोनों के बीच में क्या रह गया, ऑक्सीजन रह गया और सिलिकॉन ऑक्सीजन सिलिकॉन का फॉर्मेशन हो गया। इस तरह से ये क्या बन जाएगा आपका, एक पॉलीमर बन जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा, पॉलीमर जो है आपका बन जाएगा। फर्स्ट कंडीशन थी। दूसरी कंडीशन की अगर हम बात करें, सेकंड कंडीशन क्या है, कह रहा है एल्किल ट्राईहाइड्रोक्सी साइलेन का बहुलीकरण संकुल जल जालयुक्त बहुलक बनाता है, ठीक है। पहले में क्या बनाता आपका, लीनियर बनाता, अब कैसा बनेगा आपका, संकुल जालयुक्त बहुलक बनेगा, ठीक है। कब, जब आपने एल्किल ट्राई हाइड्रोक्सी साइलेन का करना है, क्या करना है, ट्राई हाइड्रोक्सी। यहाँ पर जो आपके हाइड्रोक्सी ग्रुप होंगे वो कितने होंगे, एस आई से आपके तीन ओ एच लगे होंगे, ठीक है। कितने लगे होंगे, तीन ओ एच ग्रुप जो है आपके लगे होंगे एस आई से, ठीक है। उसको कहेंगे ट्राई हाइड्रोक्सी, ठीक। तो ट्राई हाइड्रोक्सी साइलेंस की बात करें तो ये हो जाएगा आपका ट्राई हाइड्रोक्सी, ट्राई हाइड्रोक्सी साइलेनोल्स, ठीक है, ट्राई हाइड्रोक्सी साइलेनोल्स या साइलेंस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, ये तीन जो है ओ एच ग्रुप आपके लगे हुए हैं सिलिकॉन से, तो ट्राई हाइड्रोक्सी हो जाएगा। अब इनका क्या करना है, ये आपस में क्रिया करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, आपस में क्रिया करेंगे। तो क्रिया करने के बाद क्या होगा भाई, सेम ऐसा ही जैसे अभी हमने पढ़ा था, एक आपका इधर से लिखा हुआ है और दूसरा क्या करना है आपको, प्लस ओ एच और एस आई। अब इससे आपके दो ही ओ एच लगेंगे, कितने लगेंगे, दो ओ एच लगेंगे। इधर क्या आ जाएगा आपका आर आ जाएगा, ठीक है, एन आर। तो यहाँ पर आपका H O H, H two O बाहर निकल जाएगा और इनके दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, बॉन्डिंग हो जाएगी, ठीक है। और इसी को नीचे फिर यही चेन क्या आएगी आपके नीचे भी जुड़ती चली जाएगी और आगे भी जुड़ती चली जाएगी, ठीक है। तो ये जो आपका एक नेटवर्क टाइप संरचना प्राप्त होगी, क्या होगी, एक नेटवर्क टाइप संरचना प्राप्त होगी, इसी को कहते हैं क्रॉस लिंक। क्या कहते हैं, ये जो आपका होता है इसे कहते हैं क्रॉस लिंक्ड संरचना, ठीक है। तो ये क्रॉस लिंक संरचना जो है आपका बहुलक प्राप्त होगा, ठीक है। तो यहाँ तक था आपका क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी सिक्स था, सेवन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी सेवन था, जिसमें क्या पूछ रहा था, ठीक है, जिसमें पूछ रहा था आपका अकार्बनिक पॉलीमर, ठीक है। क्या था आपका अकार्बनिक पॉलीमर या inorganic पॉलीमर, ठीक है। इस पर आपको विस्तृत यानी कि विस्तारित रूप से लिखना था, ठीक है, विस्तृत टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा जो है ज्यादा लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है, विस्तृत के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर देना बेल आइकन को दबा के। Thank you.